हेलो स्टूडेंट बच्चो आज के हमारे हिंदी ब्याकरन में आज का टॉपिक है पुलिंग और इस्ट्रिलिंग जैसा कि आप जानते ही होंगे कि लिंग किसे कहते हैं जिस सबसे किसी जाती का बोध हो जिस सबसे किसी जाती का बोध हो उसे ही हम लिंग कहते हैं और लिंग दो प्रकार के होते हैं पुलिंग और इस्त्रिलिंग जैसा कि आप यहां चित्र में देख रहे हैं समीर क्रिकेट खेल रहा है सिक्षिका पढ़ा रही है सेर गुफा में बैठा है बिल्ली दूद पी रही है मेज पर फूलदान रखा है यह चोटी सी कटोरी है इन वाक्यों मे समीर सेर और फूलदान सब्द पुरुष जाती का बोद कराते हैं और शिक्षिका बिल्ली और कटोरी सब इस्त्रि जाती का बोद कराते हैं तो बच्चों अब तक आप लोग समझ गया हूँ है कि जिस सब से जो सब से पुरुष जाती का बोद हो पुरुष जाती का बोद ह उसे हम पुलिंग कहते हैं और जिस सबसे इस्ट्री जाती का बोध हो उसे हम इस्ट्रिलिंग कहते हैं संग्या सब्द पुलिंग या इस्ट्रिलिंग होते हैं आये हम कुछ और पुलिंग और इस्त्रिलिंग जानते हैं तो आप लोग जानते ही हैं पुलिंग मतलब पुरूज जाती का बोध और इस्त्रिलिंग मतलब इस्त्री जाती का बोध पुलिंग पिता का माता लड़का का लड़की बेटा का बेटी नाना का नानी, दादा का दादी, चात्र का चात्र, चाचा का चाची, माली का मालिन, राजा का रानी, गायक का गाई का, औरत का आद्मी, लेखक का लेखिका, सुनार का सुनारिन, कुमार का कुमारिन, अध्यापक का अध्यापिका, बाग का बागिन, उट का उटनी, हंस का हंसनी, भैसा का भैस, मोर का मोरनी, चिड़ा का चिड़िया, घोड़ा का घोड़ी, सेर का सेरनी, हाती का हतनी, नाग का नागिन, बंदर का बंदरिया, चुहा का चुहिया, कबूतर का कबूतरी, मुर्गा का मुर्गी, बिल्ला का बि सब्दों का रूप भी बदलता है जैसे बकरा घास खा रहा है तो खा रहा है क्रिया हुई तो यह किसका बोद करा रहा है खा रहा है मतलब पुलिंग जाती का बोद करा रहा है मेज पर गिलास रखा है रखा हुआ है तो यह भी पुरुज जाती का बोद करा रहा है मेज पर कटोरी रखी है पर्स में चावी रखी है तो यह क्या हुआ इस्ट्रिलिंग जाती का बूत करा रही है तो बच्चों आप लोगों को यह पुलिंग और इस्ट्रिलिंग के जो धारन दिये गए से आपको कॉपी में लिखना है और इसे याद करना है धन्यवाद